हाई फ्रेंट्स में डेजल क्लासे तो आप लोग का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं तो फ्रेंट्स हमारा च्छत्वा या साथवा पार्ट है अगर चैनल में नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लिएगा ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुंच भाए यहां यहां पर आपको आपको जो की पता चल जाएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन तोनी में लिखें कौन 36 गड़की बोली में नहीं आता है तो बाइगानी विजवारी खलटाही कांकेर तो इसका जो सहीं आपसें हो जागाए बी आपसें जो बोली में थार्ट के पाया जाता है तो इसका भी आपसें जो की चत्ती गड़की प्रसीद्ध पढ़ाऊनी बात किसे कहते हैं तो यहां मामा को घर में बुला कर भोजन कराना है या घर में नहीं बहूंके आग्मन का भात है या बेटी की विदाई के समय दिया गया युआ के समय दुल्हे को कराया गया भोजन है तो इसका जो सही आपसन हो जागा भी आपसन याद रखिएगा छती गड़ में जो आपके प्रसिद्ध पढ़ावनी जो भात है यह मुखे रुप से घर में नई बहू के आगमन का भात होता है तो इसका भी आपसन याद जाएगा तो शती गड़ प्रसिद्ध हरेली तेवहार कि इस महा में मनाया जाता है तो सावन के महीने में मनाया जाता है इसका डी आपसन सही हो जाएगा तो इसका डी आपसन सही हो जाएगा सावन में जो कि हरेली तेवहार मनाया जाता है और हरेली तेवहार जो है आपका जो की प्रथम तेवार है स्टार्टिंग में इसको जो की मनाया जाता है किसानों की द्वारा अगला कुछ देखते हैं सोना भी हान के संस्थापक कौन थे तो मनी राम साहू राम चंद्र देश्मुक देवदाज बंजारे दाव महासी चंद्रागार नवर्शी इसका सही आप जाएं अमजोरा क्या है तो यहाँ भाहत अभवप अधती से संबंदी था एक प्रापदार था है यसी है लोग गित या लोग वाद्य है तिसका सही आपन हो जाएगा वी आपसन याद रखिए जो आपका स्कतिकर्ण में जोरा इसे आपका एक पयापदार थवां याद रखेगा अगला कुशन देखते हैं बार नाच किस जनेट में प्रचलित है तो गोड़ जन जाती कूर्मी जन जाती क मड़़ जन जाती और हल्बा इसका जो सही आपसर हो जाएगा C है आपसर याद रखें कमर जन जाती आपके कमर जन जाती में जोकी प्रचलीत है प्रचलीत है इसका C तरन कवर जाती सही आंसर हो जागा अगला कुशन है चत्ती गड़ के सरवाधिक प्रसिध्ध लोक नित्य कौन से है तो कर्मनित्य पंथी नित्य सुवान नित्य दिवार नित्य इसका सही आपसन हो जाएगा एए आपसन याद रखे कर्मनित्य जोकी चत्ती गड़ के सरवाधिक प्रसिध्ध लोक नित्य तो मोश्ण इपोटें यहां जाती की लोग किया जाता है जो की इसका सी आपसर सहीं हो जाएगा अगला को शनंदेखते हैं प्याइबर Bye ओley एंग्ला कुस्ट है तो खत्Zती गड़ की जिल में राज्य पर मिलला लगता है तो बस्तर दंतेवारा सड़ feather है तो इसकी सही आप शन्हों जाएगा तो च्छतीगण के राइपूर में मैं छीचाटीगण के यहां वे राइपूर में यह जिल में घंपर बंपर में लगता है तो यादर रखेंगा आप रायपूर में हरसा राजब पारमिला लगता है रायपूर जील में अगला कोशन है हमारा 150 चछतिजगड में अंगाकार क्या है मुश्ट इम्पोर्टेंट कोशन है तो मोटा से भाई या पत्तो से लिप्टी होई मोटी रोटी है या दाल रड़ी रोटी है या विवास पुर अगला कुछन 151 बस्तर में धूरवा और परजय जन जाती आम फलने के समय कौन सा तेवहार मनाती है तो आमा खाई माटी तिहार दियारी गोंचा परवा अगला कुछन देखते हैं तो आपका उराओ, गोंड, भत्रा या मुर्जय जन जाती का तिहारी तो इसका सही आपसन हो जाएगा एपसन याद रखेगा उराओ जन जाती तो इस जन जाती द्वा रखेगा इनकी पारंपरीक लोख नीच्ट सरहूल आपके उराव जन जाथी का पारंपरीक लोख नीच् updated कि छटी गढ़ में खूर बेटा किसे कहते हैं तो पत्नी आपके पत्नी की बेटे को बहन के बच्चे को यसी पत्नी के पूर्व पत्ति के बच्चे को या डी है मूल नच्छत्र में पैदा हुए बच्चे को तीसका सही आपसन हो जाएगा तो आपके पत्नी के पूर्वा पत्ती के बच्चे को यहाँ पर खूर बेटा कहते हैं चत्ती गड़ अंचल में तो इसका सी आपसन सही हो जाएगा अगला कुशन देखते हैं खत्ती गड़ में हताऊरी फिराए क्या है? तो यहाँ पूरी हताऊरी पीट पर बना गोधना है, यह जूरी अगला कुशन हो जाएगा पर क्योंद पनवानी गायान की ग०ित श्रिमत भागवार तुफ में पूछा गया है अब आपके जो पनवानी गायान है यहां पे महभारत की के ग०्मद पर अधारित होती सब्सक्राइब नियुक्ष के Score जाएगा अन्हीं हो जाएगा अगला है। तो अगला सानि की आप्सट हो जा ग साल विक्ष मेराइब चालविक्षे को हुज़ा अगला कोशन देखे है अगला question देखते हैं धनकूल गेट कहा यहां पर का गया जाता है तो आपके बस्तर जीला में सरगुज़ा जीला में विलासपूर जीला में रायपूर जीला में यह उपरोक्त में से कोई नहीं तो इसका जो सही आप्सन हो जाएगा याद रखेगा आपसन बस्तर जीला के अं कहते हैं तो आपके चड़ विवाह के नाम से इसको जन जाता है तो छत्ती गड़ में बाल विवाह को गवन विवाह कहा जाता है इसका सही हो जाएगा अगला कुशन है अगला कुशन हमारा बस्तर का दसहर कितने दिनों तक चलता है तो 70 75 80 90 तो इसका सही आपसन हो जाएगा आपसन याद रखिए अभी आपसन यहां पर जो बस्तर का सबसे ज्यादा लंबे अउधी तक होने वाला दसहर है जो कि 75 दिन तक यहां पर इसका आयोजन होता है तो इसका भी आपसन सही हो जाएगा तो छत्ती गड़ के बस्तर मनाये जाने वाले दो दसहरा परवा है विस मुझपा है तो नेस पार्ट में कवर करेंगे बसाथ के लिए इतना ही अच्छा लगए चाना उनको लाइक सब्सक्राइब और कमिन कीजिए तो चलिए बसाथ के लिए इतना ही थाइंक्यू